ताजमहल के रखरखाव को लेकर उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव द्वारा किए गए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ट्वीट के बाद घमासान मचा हुआ है। अखिलेश यादव द्वारा उठाए गए सवालों पर भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण स्पष्टीकरण देकर सफाई पेश कर रहा है, तो वहीं सोशल मीडिया उपभोक्ता द्वारा अखिलेश यादव को समर्थन के साथ ट्रोल का भी सामना करना पड़ रहा है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने ताजमहल के रखरखाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी सरकार पर निशाना साधते हुए कई सवाल उठाए हैं, जिसका जनता से मिलाजुला जवाब आ रहा है। ताजमहल के संरक्षण और देखभाल को लेकर अखिलेश द्वारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर किए गए ट्वीट के बाद उन्हें जहां कुछ लोगों का समर्थन मिल रहा है, तो वहीं कई लोग उन्हें ट्रोल भी कर रहे हैं। अखिलेश यादव ने हाल ही में ताजमहल की स्थिति पर चिंता व्यक्त करते हुए एक्स पर पोस्ट किया था, जिसमें उन्होंने आठ सवालों के जरिए ताजमहल के रखरखाव पर सरकार की नीतियों पर सवाल उठाए थे। उनके आरोप थे कि ताजमहल के गुंबद पर जंग लग रहा है, दीवारों पर पौधे उग गए हैं और बंदरों की समस्या पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। अखिलेश ने सीधे तौर पर बीजेपी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा था कि वह ऐतिहासिक धरोहरों के संरक्षण में विफल रही है। इस पोस्ट के बाद से सोशल मीडिया पर उनके इस बयान पर लगातार प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। अखिलेश यादव के सवालों के जवाब में कुछ सोशल मीडिया उपयोगकर्ता धार्मिक आधार पर उन्हें निशाना बना रहे हैं। एसपी मिश्र ने ताजमहल के मुद्दे पर तंज कसते हुए कहा, राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण अस्वीकार करने वालों को आज ताजमहल की बड़ी याद आ रही है। जाहिर सी बात है कि तुष्टिकरण की वजह से ही अखिलेश यादव की दाल रोटी चलती है। मिश्र का इशारा इस ओर था कि अखिलेश यादव पर राम मंदिर की उपेक्षा करने और ताजमहल जैसे विषयों पर राजनीति करने का आरोप लगाया जा रहा है। उमंग जैन ने ट्वीट किया, ताजमहल के नीचे कन्नौज के जैनियों की दुकान है, अखिलेश जी जांच करवाएं। सभी जैन समाजवादी पार्टी से तन मन धन से जुड़े हैं। इस टिप्पणी में जैन समाज को लेकर विवादित बयान दिया गया, जिसमें ताजमहल और अखिलेश के रिश्ते को जोड़ने की कोशिश की गई। कल्पना श्रीवास्तव ने अखिलेश यादव की आलोचना करते हुए कहा, क्यों अखिलेश उद्दीन, इस बात का जवाब है नहीं है ना। ज्ञानवापी मंदिर उन्नीस सौ तिरानवे में मुलायम सरकार ने बैरिकेडिंग कर हिंदुओं को पूजा पाठ करने से रोका था। सपा सरकार ने पूजा पाठ से क्यों रोका था? यह बयान धार्मिक और राजनीतिक दृष्टिकोण से अखिलेश यादव की नीतियों पर सवाल उठाता है। जहां एक ओर अखिलेश यादव को धार्मिक आधार पर ट्रोल किया जा रहा है, वहीं दूसरी ओर उन्हें समर्थन भी मिल रहा है। आशीष यादव ने ट्वीट किया, सवाल यह है कि ताजमहल के रखरखाव के लिए जो करोड़ों का फंड आता है वो कहाँ जाता है? आशीष ने ताजमहल की देखरेख में हो रहे भ्रष्टाचार और फंड के दुरुपयोग पर सवाल उठाते हुए अखिलेश के मुद्दे को सही ठहराया। कुछ अन्य समर्थकों ने भी अखिलेश यादव का समर्थन करते हुए कहा कि ताजमहल भारत की धरोहर है और इसके संरक्षण पर सवाल उठाना जरूरी है। उनके मुताबिक सरकार की जिम्मेदारी है कि वह ताजमहल जैसी ऐतिहासिक इमारतों पर सही तरीके से रखरखाव करें और इसके लिए आवंटित फंड का सही उपयोग हो। अखिलेश यादव के ट्वीट के बाद भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने भी स्थिति स्पष्ट की और कहा कि ताजमहल के गुंबद पर जंग लगने की खबरें फर्जी हैं।
एएसआई ने बताया कि कुछ समय पहले बारिश के कारण ताजमहल की बाहरी दीवार पर कुछ पानी की बूंदें देखी गई थी, जिनका समाधान तुरंत कर दिया गया था। इसके अलावा बाहरी दीवारों पर उगे कुछ पौधों को भी हटा दिया गया है। एएसआई ने यह भी बताया कि ताजमहल की देखरेख और मरम्मत का कार्य समय समय पर होता रहता है और किसी भी पर्यटक से पिछले एक साल में बंदरों की समस्या की कोई शिकायत नहीं मिली है। एएसआई ने जनता से अपील की है कि वे भ्रामक खबरों से भ्रमित न हो और ताजमहल की स्थिति को लेकर अफवाहों पर विश्वास न करें। SEA NEWS के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।